आज ना हम दो यूज़फुल आइडिया बनाएँगे। तो सबसे पहले दो पार्ट लिए हैं ten by seven point five के और लेस हमने उसके ऊपर अटैच की है। इस तरीके से आपको करनी है। Welcome back to magical hand. आपकी अपनी चैनल मैजिकल हैंड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना। देखिए, लेस को इस तरीके से अटैच करने के बाद मैंने ये लेस का पूरा बॉर्डर था, इसमें छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड किया। तो जो एम्ब्रॉयडरी वाला पार्ट था उसे मैंने ऊपर की ओर अटैच कर लिया। देखिए, इस तरीके से मैंने stitch कर लिया। तो दो पार्ट हमारे रेडी हो गए। और ये आप सीख रहे हो ना तो आपको बहुत काम का है। तो इस तरीके से जिप को अटैच करें और फिर प्रेस stitch कर लीजिए और झटपट से हो जाएगा। और इसी तरीके से आपको दूसरा पार्ट लेना है। ये दो आइडिया जो है ना वो बहुत ही काम के सीख रहे हो या फिर इस तरीके का जो किसी को गिफ्ट करना है ना फ्रेंड्स, तो ज़रूर से आप ऐसे ही छोटे छोटे बनाए किसी गिफ्ट, छोटे बच्चे को, बड़े को गिफ्ट कीजिएगा, वो बहुत खुश हो जाएगी। तो देखिए दोनों साइड हमने प्रेस stitch कर लिया, जिप हमारी अटैच हो गई और यहाँ पे हमने runner डाल दिया। अब हम क्या करेंगे, साइड में stitch करेंगे। तो ऐसे आपको साइड में stitch कर लेना है जिससे अच्छे से हमारा stitch हो जाए। बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है, अच्छे से सिंपल से हो जाएगा। तो ज़रूर बनाने की ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ऐसे stitch करने के बहुत शौक है तो ज़रूर से। अब देखिए क्या करना है हमें, यहाँ पे टू इंचज़ पे टू बाय टू इंचज़ का बॉक्स बना लीजिए, दोनों साइड से आपको करना है। देखिए ये मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र बनेगा, लेकिन आप इसमें बहुत सारा सामान रख सकते हो या फिर किसी को आप देते हो तो वो भी कितना खुश हो जाएगा, आपको आशीर्वाद देगा, खुश होगा तो बहुत अच्छा लगेगा ना सबको। बड़े बड़े को अब जब देते हैं ना तो वो बहुत खुश होते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने कॉर्नर से जो टू बाय टू इंचज़ का कट करके ऐसे रख के stitch कर लिया, जिससे ना हमें अलग से बॉटम पार्ट कट करके नहीं जोड़ना पड़ता, इजीली वही रेडी हो जाता है। और एक और भी मेथड है जिसमें हमें टू बाय टू इंचज़ का बॉक्स भी नहीं कट करना पड़ता। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, कोई कहेगा हमने घर पे बनाया है, ये तो बिल्कुल मार्केट जैसा ही लग रहा है। अब देखिए ये लेस साड़ी में से मैंने निकाली थी, तो अब हम इसका यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले कोई भी वेस्ट कपड़ा ले लीजिए और 18 बाय 12 इंच का ये कपड़ा है, इसके ऊपर मैंने ये लेस का जो पार्ट थे वो ऐसे कट करके इसके ऊपर stitch कर लिया है, जोड़ लिया है, आप देख सकते हो। अब आपको करना है क्या है, यहाँ पे इसे फोल्ड कर लीजिए और ऊपर से शेप देना है आपको। इससे ये शेप देने से क्या होता है ना कि बिल्कुल मार्केट जैसा लुक आता है। इस तरीके से अगर आप देते हो ना शेप तो मार्केट में ऐसे ही शेप वाली टोट bag मिलती है। तो जब आप इस तरीके से महँगी महँगी जो 300-400 की हो, होती है वो आप वेस्ट कपड़ों से फ्री में बना लेते हो तो कितना अच्छा होता है। तो ये यहाँ पे ऊपर से मैंने ऐसे कट कर लिया। फिर ना ये लेस का ही पार्ट है ट्वेल्व बाय वन इंचेस का, जिसे ना हम ऐसे दोनों साइड से फोल्ड करके हैंडल रेडी कर लेंगे। देखिए इसमें आप बड़े छोटे अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब हम हैंडल को यहाँ पे ऐसे अटैच करना है, ठीक है, ऐसे अटैच कर लीजिए। फिर क्या करना है, देखिए मैंने बोला था ना कुछ कट करने के बिना भी हम बॉटम पार्ट रेडी कर सकते हैं। तो दोनों साइड वन इंच इस पे देखिए ये जो मेन पार्ट है उसमें कीजिए। अब दोनों मार्क को ऐसे मिला लीजिए बस, और साइड में stitch करना है मिलाने के बाद, और बॉटम पार्ट रेडी हो गया। कुछ कट करना पड़ा, कुछ नहीं करना पड़ा। अब हमने दो स्ट्रिप कट की है ट्वेल्व बाय टू इंचज़ की। इसे ना आपको stitch करके जोड़ लेना है। stitch करके जोड़ने के बाद ये जो अस्तर है वो तीन पार्ट ले लीजिए सेवन इंचज़ के और नाइन इंचज़ की दो जिप ले लीजिए। अब तीनों पार्ट है उसमें से एक पार्ट ले लीजिए इस तरीके से, इसके ऊपर जिप रखिए, दूसरी जिप भी इसके ऊपर रख के stitch कर लीजिए। अब ना ये लेस है ना वो सेंटर में ऐसे अटैच कर लीजिए फोल्ड करते हुए, ठीक है, ऐसे आपको अटैच करना है। फिर दोनों पार्ट जो है ना दोनों साइड में जिप में अटैच कर लेना है। अगर आपको दो पॉकेट बनाने हैं तो ये मेथड आप ट्राई कीजिएगा। अब दोनों, अब यहाँ से हम runner डाल देंगे जिप के अंदर, तीनों पार्ट नीचे से पकड़िए और यहाँ तक stitch कर लीजिए, ठीक है। ये हो गया हमारा। और अब क्या करना है देखिए, ये जो है ना जो स्ट्रिप हमने रेडी की थी उसे यहाँ से रखिए, ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ से लेके यहाँ तक stitch कर लीजिएगा, ठीक है। अब क्या करना है, इसे ऐसे फोल्ड कर लीजिए। अब देखिए ये मेन पार्ट का जो जोड़ है वो और ये ऊपर की स्ट्रिप का जोड़ दोनों को मिलाइए और पूरे राउंड में stitch करना है। इसमें देखिए जो bag का शेप है उसी के ऊपर आपको चलना है। हमने ऊपर की स्ट्रिप का शेप नहीं दिया है, जो एक्स्ट्रा था वो हमने ऐसे कट कर लिया है। आपको जो शेप है उस हिसाब से ही चलना है। ऐसे स्ट्रेट था वो हमने कट कर लिया। अब हम नोचिस जो लगे हुए हैं, मतलब नोचिस हमें लगाने लगे नहीं हुए हैं, हमें लगाने जहाँ पे राउंड शेप है वहाँ पे, जिसे सीधा करेंगे तो आपको फिनिशिंग अच्छी आएगी। छोटी छोटी बातें हमें ध्यान रखनी। और नीचे से हमने पॉकेट को फोल्ड कर लिया, मतलब stitch कर लिया। और यहाँ पे हमारी पार्टी वेयर डिज़ाइनर बहुत ही प्यारी क्यूट सी bag बनकर रेडी हो गई है। तो ये दोनों आइडिया आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।